Okay, so welcome all the UPSC aspirant, uh, welcome to PrishaIAS. So again uh, very warm welcome by me uh, engineer Anuj sir. तो आप सभी लोगों का स्वागत है Prisha IAS में। तो टुडे जो हमने हमने ब्रीफिंग आपको लास्ट क्लास में दी थी कि हम ज्योग्राफी में कैसे हम पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो उसी का आज जो है विस्तार हम कुछ डिस्कस करेंगे। तो अगर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हम आपको सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो welcome welcome to okay, तो welcome all Prisha IAS, IAS by IAS. तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि हमारी जो एम है या हमारा जो टारगेट है वो ये है कि आपको कम समय में एक बेहतर फैसिलिटी, बेहतर एजुकेशन प्रोवाइड करना और किस तरह से आप आईएएस एग्ज़ाम को क्रैक कर सके एक राइट माइंडसेट के साथ। तो Prisha IAS में आपका स्वागत है। Prisha IAS, IAS by IAS tagline हमारा है। आईएएस बाई आईएएस, इसका मतलब यह है कि हमारे पास जो भी फैकल्टी हैं जो पढ़ा रहे हैं वो ऑलरेडी ब्यूरोक्रेट्स और आईएएस सर्विस में हैं। तो आज हम आपको PHYSICAL GEOGRAPHY या यूँ कह लीजिए कि ज्योग्राफी का सिलेबस डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम आने वाले दिनों में ज्योग्राफी में क्या-क्या पढ़ेंगे और हम आपको क्या-क्या पढ़ाएंगे। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि PHYSICAL GEOGRAPHY में हमने पहले जनरल ज्योग्राफी पढ़ना है। देखिए जनरल ज्योग्राफी, देखिए ज्योग्राफी की अगर हम बात करें, अगर हम जियोग्राफी की बात करें तो इसमें हम लोग दो पार्ट पढ़ते हैं, एक बेसिक, एक हम बेसिक पार्ट पढ़ते हैं। बेसिक ज्योग्राफी में हम लोग, बेसिक ज्योग्राफी में हम लोग स्टार, यूनिवर्स, प्लेनेट कैसे बना उसकी संरचना के बारे में बात करते हैं कि यूनिवर्स कैसे बना, प्लांट कैसे, प्लेनेट कैसे बने और सन कैसे बना, इसके बारे में बात करते हैं। उसके बाद जो सेकंड पार्ट होता है वो हम स्टडी ऑफ अर्थ, यानी कि जो अर्थ है उसकी संरचना के बारे में पढ़ते हैं, अर्थ की प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ते हैं, उसके इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में पढ़ते हैं, लैंड फॉर्म के बारे में पढ़ते हैं, वॉल्केनो के बारे में पढ़ते हैं, माउंटेन के बारे में पढ़ते हैं और मानव का उसका उसके साथ क्या संबंध है, यानी कि ह्यूमन ज्योग्राफी के बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे जनरल ज्योग्राफी में हम लोग origin of earth, evolution of earth, उसके बाद जियोमॉर्फोलॉजी में हम लोग इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में पढ़ेंगे, फिर अर्थक्वेक, वॉल्केनो, ये कुछ टॉपिक्स मैंने लिस्ट किए हैं। हम आपको माइक्रो टॉपिक पे ले चलते हैं, इस तरह से आपको ये पीडीएफ तो मैं आपको दे दूंगा। अगर हम माइक्रो टॉपिक पे ले चलें, यहां से देखिए।
जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी अगर हम आपको माइक्रो टॉपिक पे ले चले, जियोमॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी को स्टार्ट करने से पहले देखिएगा, जियोमॉर्फोलॉजी को स्टार्ट करने से पहले हम आपको कुछ आ, कुछ स्टार्टिंग के लेक्चरों में हम आपको बेसिक पढ़ाने की कोशिश करेंगे। बेसिक मतलब आपको यूनिवर्स के बारे में पढ़ाएंगे, ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में पढ़ाएंगे, प्लेनेट कैसे बना, प्लेनेट के फॉर्मेशन ऑफ प्लेनेट के बारे में पढ़ाएंगे। तो वो हमने यहाँ पर नहीं लिखा है, जो बेसिक के बारे में बात की है, बेसिक्स जिसमें हम लोग यूनिवर्स के बारे में पढ़ेंगे, ब्रह्मांड के बारे में पढ़ेंगे, ब्रह्मांड बना कैसे, या ब्रह्मांड के लिए क्या-क्या हाइपोथेसिस या क्या-क्या थ्योरीज जो अभी तक दी गई हैं। सारी थ्योरीज हमें देखिए नहीं पढ़ने हैं, बट कुछ जो फेमस थ्योरी जैसे कांट थ्योरी, कांट साहब की थ्योरी पढ़नी है, गैसियस नेबुला थ्योरी पढ़नी है, और जो अभी प्रचलित है जो हम मानते हैं वो बिग बैंग थ्योरी के बारे में पढ़ने हैं। तो मोटा मोटा हम आपको थ्योरी के बारे में बताएंगे और ये भी प्रयास करेंगे कि उस थ्योरी से रिलेटेड अगर मेंस में कोई क्वेश्चंस आ सकते हैं या आए हुए हैं तो कैसे उसमें आंसर लिखना है। आपको बता दें कि मेरा टारगेट है कि हर एक लेक्चर में हम एक कोशिश करेंगे कि एक मेंस के क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस करें, ताकि आपको ये आइडिया लगे कि हमें लिखना कैसे है आंसर, यानी कि हमें UPSC की माइंडसेट कैसे डेवलप करने हैं, या UPSC जो पेपर सेट करती है उसका माइंडसेट क्या है और आपसे क्या पूछना चाहती है। तो इसमें देखिए जियोमॉर्फोलॉजी में हम लोग आपको दिख रहा होगा interior of earth, evolution of crust and related concept. इसमें हम लोग कुछ थ्योरी पढ़ेंगे, जैसे कि drift theory, continental drift theory पढ़ेंगे, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ेंगे, sea floor sea floor spreading theory पढ़ेंगे। उसके बाद कुछ लैंड फॉर्म के प्रोसेस कि लैंड कैसे बनते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, जैसे लैंड फॉर्म एंड डेवलपमेंट, उसमें हम लोग रिवर के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद ग्लेशियर एक्सेट्रा, हमने यहाँ पे टॉपिक्स लिखे हुए हैं, अर्थक्वेक, वॉल्केनो या ओके। जियोमॉर्फोलॉजी का इसके बाद जो आपका टॉपिक आएगा वो आएगा क्लाइमेटोलॉजी। क्लाइमेटोलॉजी देखिए, अगर हम अर्थ के बारे में बात करें, अगर हम आपको समझाने की कोशिश करें, देखिए अगर हम अर्थ के बारे में बात करें तो जैसे ये पार्ट अगर हम कहें ये क्रस्ट है, ये हिस्सा मान लीजिए यहाँ पे वाटर है, और इसके चारों तरफ ये आपका एटमॉस्फेयर है। तो हमें इन्हीं के बारे में पढ़ना है। हमारा जो पूरा टारगेट है ये अर्थ के बारे में, इसकी संरचना के बारे में पढ़ना है, क्रस्ट के बारे में, जैसे फिर ओशन के लिए करें हमने ओशन, आपके हम लोग ओशन ग्राफी, ओशनोलॉजी, ओशनग्राफी पढ़ेंगे। एटमॉस्फेयर के लिए क्लाइमेटोलॉजी पढ़ेंगे, क्लाइमेटोलॉजी पढ़ेंगे। तो हमारा इर्द गिर्द जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो अर्थ के रिगार्डिंग ही घूमेगा, ठीक है।
तो ओशनोग्राफी, इसमें हम लोग समुद्र सी रिलेटेड प्रॉब्लम जो है, वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम जो है, या वाटर के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको पढ़ेंगे, ठीक है। उसमें जैसे ओशन रिलीफ हो गया आपका, ओशन डिपॉजिट हो गया, मेजर ओशन सीज, सेलिनिटीज, ये सारे टॉपिक को हम कवर करेंगे। और भी इसमें नीचे आपको मैंने लिस्ट आपको दिखाते हैं, ओशनिक करंट के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद बायोजियोग्राफी, इसमें हम लोग सॉइल के बारे में पढ़ेंगे, सॉइल कैसे बनते हैं, सॉइल का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, चाहे हम इंडियन ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से बात करें या वर्ल्ड ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से बात करें, समस्याएं क्या हैं, सॉइल सॉइल डिग्रेडेशन के लेकर प्रॉब्लम हो गया, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो समस्याएं हैं या एग्रीकल्चर रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स है वो हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे कि मेजर क्रॉप के लिए कौन तरह के सॉइल हमें चाहिए होगा, या जैसे हमने कहा कि अगर राइस की खेती करनी है तो उसके लिए कैसा कैसा सॉइल चाहिए, क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा चाहिए, शुगर की खेती करना है, कॉटन की खेती करना है तो उसके लिए कैसा सॉइल चाहिए, कहाँ सुटेबल है, क्या क्लाइमेटिक कंडीशन है, तो वो सारा कुछ जो है हम लोग बायोजियोग्राफी में देखेंगे एंड एग्रीकल्चर में देखेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें क्लाइमेटोलॉजी की, यानी एटमॉस्फेयर से रिलेटेड, तो ये थोड़ा सा काफी देखिए ज्योग्राफी में से सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम मेजर जो है वो हम चंक देखते हैं कि जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ठीक है, या ओशनोग्राफी, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिससे कि हमारे क्वेश्चन PHYSICAL GEOGRAPHY में बनते हैं। इसमें फिर हम क्लाइमेटोलॉजी में हम एटमॉस्फेयर के बारे में, atmosphere evolution of earth atmosphere, पृथ्वी की जो एटमॉस्फेयर का विकास कैसे हुआ, उसके वातावरण का कैसे विकास हुआ, उसके लेयर जो अलग अलग एटमॉस्फेयर के लेयर है उसके उसके बारे में देखेंगे, कंपोजिशन के बारे में देखेंगे, एटमॉस्फेयर के कंपोजिशन के बारे में देखेंगे। ये जैसे लेयर है troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, इनके बारे में पढ़ेंगे, इनका क्या क्या डिस्ट्रीब्यूशन है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। फिर टेम्परेचर वेरिएशन के बारे में पढ़ेंगे कि सनलाइट से जो निकलती है, सनलाइट जो निकलती है वो धरती पे पहुंचती है, कितने पहुंचती है, उसका क्या प्रॉपर्टी है, क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, ये सारा कुछ हम लोग एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर के बारे में पढ़ेंगे, सोलर इंसुलेशन के बारे में पढ़ेंगे। मैं आपको अभी जिस्ट बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारा आने वाला ब्लूप्रिंट क्या है, कि हम कैसे कैसे पढ़ेंगे और क्या अलग करने वाले हैं, वो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी आप सब ये जो जो भी नोट्स है, जो, जो भी ये क्या नाम है सिलेबस का पीडीएफ है या आने वाले क्लासेस की पीडीएफ, वो आपको सभी लोगों को टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। ऑलरेडी जो हमारा ऑनलाइन टेलीग्राम ग्रुप चल रहा है उस पर, और PrishaIAS का जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर भी आपको मिल जाएगा सब चीज़। तो आप लोग इसको काफी अच्छे से देखते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइमेट, इसमें कोपेन का क्लासिफिकेशन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो इस तरह से कुछ हमारा, उसके बाद इंडियन ज्योग्राफी है, इंडियन ज्योग्राफी भी हम आपको बताते हैं। इंडियन ज्योग्राफी में देखिए ये मैंने कुछ माइक्रो सिलेबस लिस्ट करके दिया कि जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिससे एक जिस्ट आइडिया लगे कि हमें क्या पढ़ना है। इंडियन ज्योग्राफी में फिजिकल फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, उसमें mountain, drainage, desert, soil, vegetation, Ghats, ये सारे हमें इंडियन ज्योग्राफी में पढ़ने हैं। Transport, communication system, road, railway, ये सारी चीज़ें हमें, या जैसे कि हमने ह्यूमन ज्योग्राफी अगर हम इंडिया की बात करें तो हम उसमें ट्राइबल्स के बारे में बात करेंगे। अभी कोई ये सब अगर हम कहें तो ज्योग्राफी के बारे में बात करें तो ज्योग्राफी में एक तरह से कह सकते हैं सब कुछ कनेक्ट हो जाता है। चाहे आप उस, उसको आप साइंस एंड टेक से देखिए, चाहे आप उसको सामाजिक दृष्टिकोण से देखिए, पॉलिटिकली देखिए, आप उसमें आपको, आपको दिखेगा कि अगर रिवर वाटर डिस्प्यूट है तो किस तरह से उसमें जुडिशरी का रोल प्ले हो रहा है। तो एक तरह से होलिस्टिक व्यू जो है वो ज्योग्राफी में हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे इसमें। उसके बाद तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये तो मैंने बस जिस्ट है सिलेबस की कैसे करना है। सेकंड पीडीएफ कहाँ से आएगा? सेकंड पीडीएफ है ना
ऐसे इजी तो जाइएगा
ऊपर, ठीक है।
होम होम पेज है।
तो आपको सिलेबस मिल जाएगा, आपको ग्रुप में मिल जाएगा ये कि हमें क्या क्या अपकमिंग डेज में पढ़ने हैं, और वो सिलेबस आप हार्ड कॉपी में भी अपने पास रख सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी में, और फिर आप टिक लगाते चलिएगा। और ऐसा नहीं कि जो सिलेबस में लिखा है केवल उतना ही सिलेबस का पार्ट है, इसको मैंने जिस्ट बनाने की कोशिश की है क्योंकि इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। और UPSC तो आपको बस कीवर्ड देता है, हमने इसको कोशिश किया है कि इसको हम और एलोबरेट करें कि और क्या क्या पॉइंट्स इंक्लूड करना है, तो वो आपको सिलेबस से चीज़ें हो जाएंगी। ओके, तो चलिए ऐसा करते हैं, स्टार्ट करते हैं लेक्चर। आज हम, हम लोग ज्योग्राफी के बारे में एकदम बेसिक से स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। देखिए ज्योग्राफी, अगर हम इस वर्ड को ध्यान से देखें, ज्योग्राफी वर्ड को ध्यान से देखें तो ये दो शब्दों से मिला है, geo plus graphy, geo plus graphy. Geo means आपका अर्थ हुआ, और इस अर्थ की स्टडी को study of earth, study of earth या अर्थ के इन के इंटीरियर या एक्सटीरियर जो भी कह लीजिए, उसकी पढ़ाई को हम लोग कहते हैं ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में हम कहते हैं कि man and earth are interrelated to both, both interrelated. क्यों इंटररिलेटेड बात करते हैं? Man and earth are interrelated, ये एक दूसरे से इंटररिलेटेड है। क्यों? अर्थ पे पाए जाने वाले जितने भी रिसोर्सेस हैं, अर्थ पे पाए जाने वाले जितने भी रिसोर्सेस हैं, उसका यूटिलाइजेशन मानव करता है, यानी ह्यूमन इसको यूज कर रहे हैं, ह्यूमन बीइंग।
चाहे वो आप रिसोर्स के बारे में बात कर लीजिए, चाहे लैंड के बारे में बात कर लीजिए, चाहे वाटर के बारे में बात कर लीजिए, तो मानव का जो, मानव की जो सोच है, मानव की जो रुचि है या मानव का जो बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं अर्थ के बिहेवियर को डिसाइड करता है। अगर हम एक्सप्लॉइट करते चलेंगे रिसोर्सेस तो एक समय ऐसा भी है कि इतने सारे आप देखते होंगे ग्लोबल वार्मिंग हो गया, इतने सारे अर्थ समिट्स होते हैं अर्थ के रिलेटेड, तो बिकॉज क्योंकि हम कहीं ना कहीं रिसोर्स को क्या कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उसको यूज कर रहे हैं। ठीक है, तो ज्योग्राफी को कहा जाता है geography is a special science study of earth with systematic manner way. Systematic manner way का मतलब हम यहाँ पे तर्क करते हैं और हर चीज का एक रिसर्च है, एक्सप्लेनेशन है, जिसके बारे में हम लोग ज्योग्राफी में पढ़ते हैं। ज्योग्राफी को ह्यूमैनिटीज में रखा गया, बट देखा जाए तो ये ह्यूमैनिटीज का सब्जेक्ट है नहीं, वैसे ह्यूमैनिटीज में रखा गया, लेकिन आप देखेंगे ज्योग्राफी के हर कॉन्सेप्ट को साइंटिफिकली ही प्रूफ किया जाता है। फिजिक्स के बहुत सारे नियम लगते हैं, जैसे लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, न्यूटन के नियम लगते हैं। तो ये साइंस का, इसलिए इसको हम कह सकते हैं कि ज्योग्राफी जो है वो मदर ऑफ ऑल साइंस हम कह सकते हैं, क्योंकि इसमें सारे कॉन्सेप्ट फिजिक्स के यूज हो जाते हैं और बहुत सारी बातें जो है कह सकते हैं फिजिक्स के फिजिक्स के जो नियम है वो स्टडी ऑफ अर्थ के बाद डेवलप हुआ, जैसे कि हम गुरुत्वाकर्षण के नियम है, तो ऐसे हम कह सकते हैं कि study mother of all mother of science हम कह सकते हैं स्टडी ऑफ ज्योग्राफी को। तो इस ज्योग्राफी में हम जो पहला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो स्टार्ट करने जा रहे हैं कि यूनिवर्स बना कैसे, ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स, या उसको हम ये कह सकते हैं कॉस्मोलॉजी की स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग यूनिवर्स के बारे में पढ़ेंगे, प्लेनेट के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे सारे प्लेनेट बने, ब्रह्मांड कैसे बने, और इसके कुछ फेमस पोस्टुलेट्स कह सकते हैं, फेमस हाइपोथेसिस दिए गए हैं, उसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम यूनिवर्स की तरफ आते हैं। जैसा कि हमें पता है कि करंटली जो सबसे हमने जो नियम को, थ्योरी को अडॉप्ट किया है या माना है हाइपोथेसिस को, वो है big bang theory. But big bang theory से बनने से पहले या बिग बैंग थ्योरी को देने से पहले बहुत सारे और भी थ्योरी दी गई हैं, जिसमें पहला है कांट साहब की थ्योरी गैसियस हाइपोथेसिस। तो हम थोड़े आपको थ्योरीज के बारे में बताते हैं, उसके बाद हम इस कॉस्मो को और आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। देखिए, origin and evolution of earth, इसमें बहुत सारी थ्योरी दी गई हैं। हमें कुछ फेमस तीन थ्योरी के बारे में जानना है। जैसे पहला है गैसियस हाइपोथेसिस ऑफ कांट। हाँ, माना कि कांट साहब की थ्योरी जो है वो वैलिडेट नहीं हुई, बट ये कह सकते हैं एक पहली थ्योरी दी गई और काफी हद तक जो है चीजों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई, तो हमें कांट साहब की थ्योरी पढ़नी पड़ेगी। फिर नेबुला हाइपोथेसिस पढ़ेंगे हम लोग, उसके बाद हम लोग प्लांटिसिमल हाइपोथेसिस ऑफ कैम्बरलिन के बारे में पढ़ेंगे। तो तीन थ्योरी ये हम पढ़ेंगे स्टार्टिंग के, और उसके बाद बिग बैंग थ्योरी पढ़ेंगे। बाकी थ्योरी के, बाकी थ्योरी का आप डेट थोड़ा सा बहुत याद रखिएगा, मैं बाकी थ्योरी का जिस्ट बता दूंगा कि समरी कहना क्या चाहते हैं। जैसे अगर हम बात करें पहली थ्योरी कांट साहब की, तो इमैनुअल कांट जो थे एक जर्मन फिजिक्स फिलोसफर थे, इन्होंने बताया था कि, कि हमारा ब्रह्मांड कैसे बना। अब इनके इन्होंने कुछ बातें एज्यूम की थी। देखिए इन्होंने क्या एज्यूम किया था कि ये पूरी जो ब्रह्मांड संरचना जो है, एक पहले बड़ा सा एक ग्लोब था और वो कुछ इस तरह से था कि उसमें कुछ प्रीमोर्डियल मैटर्स पहले से थे। प्रीमोर्डियल का मतलब होता है कि बहुत पुराने पदार्थ या बहुत पुराने मैटर जो है पहले से एग्जिस्ट करते हैं, जो कि सॉलिड हैं और ठंडे हैं और आपस में एक बल के कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है आपस में कनेक्टेड है। और इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने एक तो न्यूटन साहब की थ्योरी को लिया, न्यूटन फर्स्ट लॉ को यूज किया और एंगुलर मोमेंटम का कॉन्सेप्ट भी यूज किया। कैसे किया हम आपको समझाते हैं। इन्होंने कहा, कांट साहब ने कहा कि देखिए, इन्होंने कहा कि स्टार्टिंग में सभी कुछ जो है प्री मॉडल मैटर से बना हुआ है, सभी कुछ जो है एक कंसोलिडेटेड प्री मॉडल मैटर से बना हुआ है और ये जो प्री मॉडल मैटर्स हैं ये सॉलिड हैं, सॉलिड हैं और कोल्ड हैं, ठंडे हैं, सॉलिड और कोल्ड है। और समय के साथ ये आपस में कोलिजन करने लगे, धीरे धीरे समय के साथ ये आपस में कोलाइड करने लगे। ये जो पार्टिकल्स हैं, जो प्री मॉडल पार्टिकल्स हैं, जिन्होंने इन्होंने कहा कि पहले से ही ब्रह्मांड में विस्थापित ये कण है, ये आपस में टकराने लगे और जैसे जैसे आपस में टकराने लगे, समय के साथ इनके अंदर जो है एनर्जी का विकास हुआ, यानी एनर्जी बढ़ी, क्योंकि कोई भी चीज टकराएगी तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगा और वो एनर्जी, वो जो काइनेटिक एनर्जी जो है वो कन्वर्ट हुआ हीट एनर्जी में। और धीरे धीरे ये जो कण है ये धीरे धीरे इसका जो है साइज बढ़ने लगा। जब साइज बढ़ने लगा धीरे धीरे ये एक्सपेंड होने लगे, मतलब अब इनकी स्थिति सॉलिड से धीरे धीरे हॉट गैसियस में कन्वर्ट होने लगे, हॉट गैसियस में कन्वर्ट होने लगे, जिसको नेबुला कहा गया। और ये हॉट गैसियस में कन्वर्ट होने के बाद ये जो है इनकी साइज क्या हुई, बढ़ने लगी और ये अपने एक्सिस पे रोटेट कर रहे थे। अब अपने एक्सिस पे रोटेट करते तो ड्यू टू, ऐसा उन्होंने कहा कि due to angular momentum rotate करते करते ऐसा हुआ है कि जो प्री मॉडल सब्सटेंस थे ये नौ अलग अलग रिंग में डिवाइड हो गए। अब ये नौ अलग अलग रिंग में डिवाइड हो गए तो हर रिंग में जो अवशेष थे, मतलब मैटर्स थे, वो ठंडा होने के बाद आपस में एग्लोमरेट हुए, यानी कि मिलने लगे। अब जैसे जैसे ये एग्लोमरेट हुए, ये प्लेनेट का आविष्कार किए। मैं जस्ट बता रहा हूं, अभी और भी चीजें मैं आपको समझाने को आपको समझाता हूं। तो ये प्लेनेट का आविष्कार किए। अब समस्या ये नहीं थी कि जो उन्होंने सोचा, समस्या ये थी कि जो उन्होंने माना था, जिस चीज को एज्यूम किया था, जैसे कि उन्होंने एज्यूम किया कि न्यूटन का पहला सिद्धांत जो है कांट साहब ने कहा कि हम मानते हैं, बट आगे जो रिसर्चर्स थे उन्होंने ये कहा कि अगर न्यूटन का फर्स्ट लॉ लगाते तो न्यूटन साहब ने कहा था कि कोई चीज अगर रेस्ट पे है, रुकी हुई है, तो वो तो तब तक मोशन में नहीं आ सकती जब, जब तक बाहरी कोई बल ना लगे। एन ऑब्जेक्ट इट रेस्ट, जब तक आप इस पे एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करते हो। और कोई चीज अगर मोशन में है तो वो तब तक मोशन में रहेगी जब तक बाहरी बल लगा के उसको रोकने की कोशिश ना करते हो। तो कांट साहब से पूछा गया कि आपने कहा ये जो पार्टिकल्स जो थे, जो पहले ही कोल्ड थे, ये मूव करने लगे, कोलाइड किए, स्ट्राइक किए, तो बल आया कहां, ओरिजिन क्या था इस बल का? कुछ इस यहां तक ये जो है बल नहीं बता पाए कि कहां से ये बल का स्रोत क्या था, ये नहीं बता पाए। दूसरी बात, कांट साहब ने कहा कि ये जो डायमीटर बढ़ रहा है, यानी कि ये जो एक्सपेंशन हो रहा है, ये हो रहा है एंगुलर मोमेंटम की वजह से। और एंगुलर मोमेंटम जब हो रहा है तो दो तरह का फोर्स लगता है, एक तो सेंट्रीपिटल और एक सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीपिटल फोर्स जो था वो अंदर की तरफ लगता है और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो था वो बाहर की तरफ लगता है। अब सेंट्रीपिटल फोर्स के उन्होंने कहा कि फोर्स ये घूमते घूमते यहाँ पे जो फोर्स है वो सेंट्रीपिटल, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो इतना बढ़ गया कि सेंट्रीपिटल से ज्यादा हो गया और सारा ये जो अवशेष था ये सर्कुलर रिंग में डिवाइड हो गया। लेकिन इन्होंने जो एंगुलर लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में गड़बड़ कर दिया। इन्होंने लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कहता है कि angular momentum should be conserved, यानी अगर आप एंगुलर मोमेंटम के फिजिक्स के बारे में, फिजिक्स की जब हम इस बारे में जनरल साइंस के बारे में बात करेंगे तो वहां हम आपको एंगुलर मोमेंटम के बारे में बताएंगे, बट थोड़ा सा आपको जिस्ट देते हैं कि मोमेंटम होता क्या है। तो देखिए मोमेंटम ये होता है mass into velocity, mass into velocity जो होता है वो मोमेंटम होता है। और किसी चीज को अगर हम सर्कुलर पाथ में ऐसे रोटेट कर रहे हैं तो इसके पास जो मोमेंटम होता है वो होता है एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम। और ये जो एंगुलर मोमेंटम है या जो या घूम रहा है इसकी वजह से इसके पास एंगुलर वेलोसिटी है, एंगुलर वेलोसिटी है। तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम कहता है कि अगर मास सेम है यानी मास कंजर्व है तो जो रेडियस बढ़ रहा है वो इनवर्सली बढ़ना चाहिए, मतलब one upon R square. Angular momentum should be inversely proportional to one upon R square. तो एंगुलर मोमेंटम का अगर हम सिद्धांत लगाएं तो वो रेडियस बढ़ने के अलावा रेडियस कंजर्व होना चाहिए, मतलब सिकुड़ना चाहिए था, ना कि फैलना चाहिए था। इस बात को भी जो इस, इस, इस कॉन्सेप्ट को भी जो है कांट साहब एक्सप्लेन नहीं कर पाए। तो देखिए मैं बताते हैं इन्होंने क्या क्या कहा, समझाने की कोशिश करते हैं। मैंने थोड़ा सा जिस्ट दिया है आपको। ओके, तो यहां देखिए Immanuel Kant the German philosopher, the general natural history. अच्छा, इन्होंने किताब लिखी थी या जो पेपर लिखा था, ये पेपर भी याद रखिएगा किसमें ये बातें लिखी थी, इतना बड़ा नाम है बट आप यहां तक याद रखिएगा, यहां से बस इतना आप नाम याद रखिएगा, the general history and theory of heaven, यहां तक याद रखिएगा। इन्होंने इस बुक में अपनी बात को यानी अपने हाइपोथेसिस को इन्होंने कहा था 1755 में, ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है, 1755। और इन्होंने जो बेस लिया था वो न्यूटन का फर्स्ट लॉ लिया था, न्यूटन साहब का फर्स्ट लॉ इन्होंने लिया था और एंगुलर मोमेंटम।
एंगुलर मोमेंटम। याद रखिएगा इस बात को। दो बातों का जो है इन्होंने प्रयोग किया था अपने हाइपोथेसिस को समझाने के लिए, एक न्यूटन साहब के नियम को और एक एंगुलर मोमेंटम को। चलिए बताते हैं नेक्स्ट, इन्होंने क्या कहा देखिए। अब मैंने ये लिख दिया ताकि आपका लिखने का समय थोड़ा बच सके, आ, क्योंकि मैंने पहले बताया था कि नोट्स आपके खुद के होने चाहिए, तो आपको ये मिल जाएगा। आप इसमें से क्रिप्स नोट्स आप बनाने की कोशिश करिएगा, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा नोट्स कैसे बनेगा। अब देखिए इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि जो ये यूनिवर्स है वो पहले से ही एक super natural primordial primordial substance से बना हुआ है। मतलब पहले से ही ब्रह्मांड में ऑलरेडी कुछ पदार्थ ऐसे बहुत ही प्राचीन काल के हैं, मतलब पहले से ही विद्यमान है। प्राचीन काल के primordial hard substance, primordial hard substance. आप कीवर्ड पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कीवर्ड इसलिए आपको ध्यान देना है क्योंकि अगर आप आंसर लिख रहे हैं तो अगर कीवर्ड आप नहीं यूज कर पा रहे तो कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होगा जो भी कॉपी चेक करेगा कि आपने उतना सही आंसर नहीं लिखा या आपकी शैली लिखने में थोड़ी सी कमी रह गई, तो आपको कीवर्ड्स भी पकड़ने हैं। और मेरा ऐसा मानना है कि जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमिक्स हो, हर सब्जेक्ट का अपना एक शब्दकोश होता है, एक कीवर्ड होता है। अगर आप उस कीवर्ड पे कोशिश पकड़ कर लेंगे तो आपका आंसर एक लेस्टिमेट आंसर बनेगा, मतलब आम लोगों से अलग बनेगा। नहीं तो अमूमन आप कह देंगे बहुत ही पुराने समय का कोई पदार्थ, तो ऐसा ना, आप एक कीवर्ड पे ध्यान दीजिएगा। So primordial hard matters already जो है ब्रह्मांड में स्कैटर्ड थे, ऐसा उन्होंने अज्यूम किया। दूसरा क्या अज्यूम किया उन्होंने, बोला बोला कि ये जो प्रीमोर्डियल मैटर ये स्लोली स्लोली अपनी जगह पे घूम रहे हैं, मतलब रोटेट कर रहे हैं, अपने एक्सिस पे रोटेट कर रहे हैं। और ये किससे बने हैं, ये cloud of gas and matter compose of very cold solid and motionless particle. अच्छा, अब यहीं पे देखिए, यहां पे क्या कांत साहब ने कहा, इन्होंने पहले कह दिया कि ये जो प्रीमोर्डियल मैटर है ये मोशनलेस है। मोशनलेस है मतलब इनके पास कोई गति नहीं है। और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि ये कह रहे हैं कि न्यूटन का फर्स्ट लॉ यूज किया। अगर भाई किसी चीज में गति नहीं है तो गति आने के लिए उसमें हमें बल देना पड़ेगा। तो आप ये बात एक्सप्लेन करिए कि ब्रह्मांड में वो बल आया कहां से, बात समझ रहे हैं? इस बात को वो जस्टिफाई नहीं कर पाए। उन्होंने क्या बोला कि जो भी पदार्थ अवेलेबल है, यानी ये जो प्री मॉडल मैटर है, ये मोशनलेस है, कोल्ड है, सॉलिड है, तो आप ये बताइए इसके पास गति आई कैसे? उस गति आने का कोई तो सोर्स होना चाहिए, कोई सोर्स होना चाहिए। इस बात का जस्टिफिकेशन कांट साहब ने नहीं लिया, जहां जिसकी वजह से जो थ्योरी आगे नहीं लिया गया या फेल हो गई कह सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए अगला पॉइंट देखिएगा। फिर उन्होंने कहा ये जो पार्टिकल्स हैं ये आपस में ही टकराने लगे, गुरुत्वाकर्षण के कारण ये आपस में ही टकराने लगे और इनके टकराने से फ्रिक्शन हुआ और इनके टकराने से ऊर्जा उत्पन्न हुई। और इस, इस ऊर्जा उत्पन्न जब हुई तो इनका जो स्टेट था पहले सॉलिड था, वो धीरे धीरे गैसियस में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो गया।
वैसे तो पहले सॉलिड होता है, फिर लिक्विड, फिर गैसियस। चलिए हम मान के चलते हैं सब्लिमेशन प्रोसेस में क्या होता है कि एक स्टेट डायरेक्ट इंटरमीडिएट स्टेट को जंप कर देता है। तो कान साहब के हिसाब से हम ये मान लेते हैं कि सॉलिड से गैसियस स्टेट में चेंज हो गया। कौन सा? ये primordial due to increase in temperature because of collision, because of collision. तो दूसरा, ओके, और ये धीरे धीरे ये किसमें कन्वर्ट हो गया? हॉट नेबुला में कन्वर्ट हो गया। और ये हॉट नेबुला में कन्वर्ट हो गया, फिर अपने ही एक्सिस पे ये बहुत तेजी से रोटेट करने लगा। समय के साथ ये जो स्पीड थी ये और बढ़ने लगी, यानी ये जो गति है, यानी वेलोसिटी जो है, गोल गोल एंगुलर हम वेलोसिटी कहते हैं, ये बढ़ने लगा। और इस वेलोसिटी के बढ़ने के कारण जो है इसका जो है एरिया बढ़ गया, मतलब ये एक्सपेंड हो गया। ये एक्सपेंड होकर नाइन अलग अलग रिंग में बढ़ गए। तो यहां पे देखिए मैंने लिखा हुआ है आपको, According to Immanuel Kant, as the heat increase, the size of nebula increase, and the size of nebula increase and increase, the angular velocity of rotating speed is also increase. उन्होंने कहा कि जैसे जैसे साइज इंक्रीज कर रहा था, उस, उस पार्टिकल्स के जो गैसियस स्टेट में चेंज हो गए थे, उनका एंगुलर स्पीड यानी एंगुलर वेलोसिटी भी बढ़ रहा है। हम वेलोसिटी क्यों बोलेंगे? सर्कुलर पाथ है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो वो वेलोसिटी हो जाएगा, ना कि स्पीड। बेसिक सा कॉन्सेप्ट है कि अगर बार बार डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो वो स्पीड नहीं वेलोसिटी हो जाएगा, ठीक है। फिर ये अगेन उनका the nebula start spinning so rapidly that irregular ring was separated from the middle part of the nebula and ultimately throw off due to the centrifugal force. वही जो मैं कह रहा था आपसे, हम आपसे कह रहे थे कि ये इतनी तेज से रोटेट कर रहे हैं अपने एक्सिस पे, देखिए ये अपने एक्सिस पे इतनी तेजी से रोटेट कर रहे हैं कि जो देखिए दो तरह का फोर्स होता है, एक अंदर की तरफ जब फोर्स लगता है उसको हम लोग कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स, और जो बल जो फोर्स बाहर की तरफ लगता है उसको हम लोग सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आप लोग देखेंगे वॉशिंग मशीन में या जो बटर निकालते हैं दूध से, वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। अगर रस्सी में हम कोई स्टोन बांध के ऐसे गोल गोल घुमाएं तो रस्सी पर जो लगता है अंदर की तरफ वो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। तो गुरुत्वाकर्षण का नियम इसी पे काम करता है, सेंट्रीपिटल फोर्स पे, जिसकी वजह से प्लेनेट एक दूसरे के चारों तरफ घूमते हैं। तो उन्होंने बोला कि ये इतनी तेजी से रोटेट कर रहे हैं कि जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है ना वो ज्यादा हो गया सेंट्रीपिटल से। इसके वजह से क्या हुआ, इसके वजह से नौ अलग अलग रिंग्स डेवलप हो गए, नौ अलग अलग ऐसे रिंग डेवलप हो गए, नौ अलग अलग ऐसे रिंग डेवलप हो गए, और जो बीच का खाली स्पेस बढ़ गया वो बन गया सन। बीच का जो खाली स्पेस रह गया वो कन्वर्ट हो गया सन में। और ये जो नौ अलग अलग रिंग्स डेवलप हुए हैं, इनमें जो पार्टिकल्स थे ये जब ठंडा हुए तो मिलके प्लेनेट बना लिए, ठीक है। ये जो पार्टिकल्स थे ये मिलके क्या बना लिए, ऐसे प्लैनेट्स बना लिए। ये हाइपोथेसिस इन्होंने एक्सप्लेन की। आगे देखिए, ये कुछ मैंने डायग्राम लगाने की कोशिश की है। वैसे तो ये डायग्राम जो है वो नेबुला हाइपोथेसिस के लिए है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं आपस में इंटर रिलेटेड है, इस वजह से मैंने इसको यूज किया। आप ये देखेंगे ये रिंग बन रही है, यहाँ से देखिए रिंग, और हर रिंग में धीरे धीरे प्लेनेट डेवलप हो गई। कोशिश कर, आप देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से यहाँ पे एक्सप्लोजन हो रहा है, मतलब यहाँ पे हीट जनरेट हो रही है, फिर ये स्पिन कर रहे हैं, स्पिन करने के बाद यहाँ पे देखिए अलग अलग रिंग्स में धीरे धीरे प्रोसेस डेवलप हो रहा है। और इसमें जो पार्टिकल्स प्रेजेंट थे, जो डस्ट, जो पार्टिकल प्रेजेंट थे इसमें कह सकते हैं उसको डस्ट, ये नेबुला में कन्वर्ट हो गया। वो हर पार्टिकल जो एक एक प्लेनेट्स में कन्वर्ट हो गया, और जो स्पेस बीच में रह जाता है, जो खाली जगह रह गई, वो सन में डेवलप हो गई। ऐसा जो है आप कह सकते हैं। तो डीमेरिट यही है कि ये जो प्री मॉडल जो पदार्थ थे, मैटर थे, इनका ओरिजिन एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि कहां से आया था। ये जो प्री मॉडल मैटर्स थे ये कहां से आए ब्रह्मांड में, इसका ओरिजिन एक्सप्लेन नहीं कर पाए। दूसरा, न्यूटन के फर्स्ट लॉ को ही वैलिडेट नहीं कर पाए। और ये जो टकराने से एनर्जी आई, क्या ये एनर्जी इतनी थी कि अलग अलग नौ रिंग में डेवलप हो गई, इस बात को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाए। ये ड्रॉबैक है। तो ये ड्रॉबैक देखिए। दूसरा, एंगुलर मोमेंटम का जो सिद्धांत है, इसको भी वैलिडेट नहीं कर पाया कि अगर कोई चीज बहुत तेज से घूम रही है तो उसका जो साइज है, रेडियस है, वो डिक्रीज होगा ना कि इंक्रीज होगा, इस बात को भी जस्टिफाई नहीं कर पाए। तो ये जो था इनका ड्रॉबैक था। अब इसी के बाद सेकंड थ्योरी आती है। ये थ्योरी काफी सालों तक, डेढ़ सौ सालों तक लगभग लगभग वैलिड थी। नेबुला हाइपोथेसिस जो लाप्लास ने दिए थे, मैथमेटिशियन थे, इन्होंने थोड़ा सा कैलकुलेशन वगैरह किया और थोड़ी चीज को सही किया। इन्होंने उन्होंने बोला कान साहब की बातें कुछ कुछ सही है और कुछ गलत है। इन्होंने बोला कि हीट पहले से विद्यमान थी। इन्होंने बोला कि प्री मॉडल एग्जिस्ट करता है, बट उसके बाद जो ऊर्जा है वो पहले से थी। और ये बड़े होशियार थे कि इन्होंने क्या बोला कि वो जो एंगुलर मोमेंटम है उसका कॉन्सेप्ट भी हम क्या करते हैं, कंजर्व कर लेते हैं। तो इन्होंने बोला कि ये जब गोल गोल घूम रहा था ना, तो ये छोटा होते गया, ये जो पार्टिकल्स थे ये ठंडा होते होते जब ये स्पिन कर रहे थे, रोटेट करते करते ये आपस में छोटे होते गए, इनका इनका वॉल्यूम घटने लगा। और जब वॉल्यूम घटा इनका, जब जुड़ जाएंगे तो वॉल्यूम घटेगा और ये कंडेंस हो गए, तब एंगुलर मोमेंटम बढ़ जाएगा। और बाहर वाला जो सरफेस था, बाहर वाला जो सरफेस था, हम यहां पे कोशिश करते हैं, बाहर वाला जो सरफेस था, देखिए इन्होंने बोला कि ये जो बाहर वाला सरफेस था, ये बाहर वाला सरफेस ये घूम रहा है ऐसे एंगुलर मोमेंटम से, ये बाहर वाला सरफेस जो था वो कोल्डर हो गया, ज्यादा ठंडा हो गया, तो उसमें से एक रिंग जो है निकल गई। ये जो नेबुला बना, इस नेबुला में से जो बाहर वाला सरफेस था ये ठंडा होने की वजह से इससे डिटैच हो गया, जो अंदर रह गया वो सन बन गया, ये डिटैच हुआ। इन्होंने एक रिंग बोला था, single ring, single ring detach हुआ, और ये सिंगल रिंग में से प्लेनेट, नाइन प्लेनेट जो है वो बने। इन्होंने ये कहा था, इन्होंने नाइन रिंग के बारे में नहीं बोला था, उन्होंने जो एक सिंगल रिंग निकला उससे जो है प्लेनेट बने। फिर उसी प्रोसेस से, उसी प्रोसेस से जो है सैटेलाइट का सेम पैटर्न से सैटेलाइट्स भी बने सभी प्लेनेट्स के। तो इन्होंने दिया था, ये फ्रेंच मैथमेटिशियन थे लाप्लास, इन सेवनटीन नाइनटी सिक्स इनकी किताब थी।
उस बुक में इन्होंने लिखा था explosion of the world system, ठीक है। इन्होंने बोला कि पहले से ही प्रीमोर्डियल सब्सटेंस एग्जिस्ट करते हैं ब्रह्मांड में, यानी यूनिवर्स में पहले से ही प्रीमोर्डियल सब्सटेंस हैं, लेकिन वो गर्म है। उन्होंने बोला था कि कोल्ड है, बट इन्होंने क्या बोला था कि ये गर्म है, ठीक है। कुछ बातें इन्होंने भी अज्यूम किया था। इन्होंने क्या अज्यूम किया था, he assume that there is a hot and huge gaseous nebula in the space. इन्होंने कहा था कि पहले से ही ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में गर्म नेबुला जो है वो प्रेजेंट है, और ये जो हॉट नेबुला है ये रोटेट कर रहा है, अपने एक्सिस पे घूम रहा है, घूर्णन कर रहा है, hindi में घूर्णन कहते हैं, मतलब अपने एक्सिस पे ही घूम रहा है, ठीक है। और इस घूमने की वजह से धीरे धीरे जो आउटर सरफेस के मैटर्स हैं वो धीरे धीरे ठंडे होने लग रहे हैं। आउटर सरफेस को जो, क्योंकि हीट लॉस हो रहा है, और इन्होंने कहा कि हीट लॉस होने की वजह से जो आउटर सरफेस के सब्सटेंस हैं वो ठंडे होते जा रहे हैं और धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। जब चीजें कॉन्ट्रैक्ट होगी एक जगह पे आ जाएगी, यानी कि वॉल्यूम उनका सिकुड़ जाएगा। अब वॉल्यूम सिकुड़ने की वजह से क्या हो जाएगा, एंगुलर मोमेंटम काफी बढ़ जाएगा। तो जो एंगुलर मोमेंटम की समस्या थी ना उनके साथ, कांट साहब के साथ, ये इसको जस्टिफाई करने की इन्होंने कोशिश की। काफी सालों तक ये थ्योरी वैलिडेट भी रही, लगभग डेढ़ सौ सालों तक ये थ्योरी वैलिडेट भी रही। तो क्या कहा इन्होंने, इन्होंने कहा कि nebula is a there was a nebula cloud composed of helium, hydrogen. अच्छा, अब यहां से देखिएगा ये एक्सप्लोजन हुआ कैसे। अभी एक्सप्लोजन इन्होंने इसको तर्क देने इन्होंने बोला कि नेबुला जो है ना वो हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है, और यही हाइड्रोजन न्यूक्लियर फिजन से जो है हीलियम बनता है, और हीलियम जब बन रहा है तो एनर्जी रिलीज कर रहा है। यानी जो स्रोत ऑफ एनर्जी की जो बात की थी वो इन्होंने जस्टिफाई कर दी कि एनर्जी का जो स्रोत है नेबुला के पास, जो उन्होंने बोला था कि कांट साहब ने कहा था कि फ्रिक्शन की वजह से आता है, इन्होंने बोला नहीं, किसके वजह से आ रहा है, हाइड्रोजन और हीलियम। यानी उन्होंने बोल दिया कि नेबुला जो है हाइड्रोजन और हीलियम से बना है, जिसके वजह से इसके पास एनर्जी है, न्यूक्लियर फिजन से एनर्जी इसको मिल जाती है। तो ये समस्या थी, इन्होंने सॉल्व कर दी। धीरे धीरे ये साइज का रिड्यूस होगा और रिड्यूस होने की वजह साइज जो है वॉल्यूम घटेगा, और इससे क्या होगा कि एक समय आएगा कि सेंट्रीपिटल और सेंट्री यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो वो बढ़ेगा सेंट्रीपिटल से, और बाहर वाला सरफेस जो ठंडा हुआ है उसमें से एक रिंग डिटैच हो जाएगी। The outer ring was separated from the remaining part of the nebula, ठीक है। तो बहुत सारा कॉन्सेप्ट दिया, काफी सालों तक ये एक्सेप्टेबल भी रहा, ठीक है। अच्छा, अच्छी बात क्या है कि इन्होंने और भी चीजें एक्सप्लेन की, जैसे एटमॉस्फेयर, अर्थ का एटमॉस्फेयर, और बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है इस हाइपोथेसिस से एक्सप्लेन किए जा सकते थे और किया था इन्होंने, ठीक है। तो पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर हम इसका फर्दर प्रोसीड करते हैं।